स्वागत है आप लोग का business management and communication BCom semester 1 के एक और नए क्लास में। तो आज हम जो क्वेश्चन देखने जा रहे हैं वो क्वेश्चन है discuss henery Fayol principle of management. Henry Fayol जो है उन्होंने principle of management 14 principal बताए थे, 14 प्रिंसिपल, ठीक है। तो उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। एग्जाम में ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि principle of management जो henery Fayol ने कहा है उसके बारे में बताइए। तो you have to write down on your exam, ठीक है। तो एग्जाम में आपको लिखना पड़ेगा। और जैसा आप जान रहे हैं अब तो न्यू कोर्स आ चुका है, सेमेस्टर हो चुका है, पार्ट 1 नहीं रहा, तो ऑब्जेक्टिव आएगा नहीं सब्जेक्टिव आएगा। तो पहला जो है डिवीजन ऑफ वर्क, ठीक है, Fayol principle are as follows. पहला डिवीजन ऑफ वर्क, सर इस पर इतना सारा लिखा हुआ है, सर हमें इतना लिखना नहीं, देखिए अब आपको पेज नहीं भरना है, समझ गए ना, जो कॉन्सेप्चुअल होगी वो लिखेंगे अपन। देखो मैं बताता हूँ, the object of division of work derive benefit from principle of specialization. Its advantage are widely recognized and it can be applied to any kind of work, employ large number of work of varying ability, ठीक है। उसके बाद फंक्शन जैसे कि अपन जान रहे हैं कि planning, organising, directing, coordinating and controlling ETC, ये जो है employed concept of management, as we know that management है, जान रहे हो ना, मैनेजमेंट का फंक्शन है ये सब, और can not be perform with overall competence and minutes, uh, minutes, uh, accuracy of any by one proprietor और by group of director of their own. समझ में आया कि भैया इन फंक्शन के बिना आप कर ही नहीं सकते। डिवीजन ऑफ वर्क, वर्क को डिवाइड कर दिया गया है, समझ हो ना। तो इस एडवांटेज क्या है सर, इसका एडवांटेज ये है कि it can be apply any kind of work, uh, employing large number of workers by verifying varying ability. तो एबिलिटी के हिसाब से जिनके पास जिस तरह की क्षमता है उस तरह से उन्हें उस तरह का वर्क दिया गया है वर्कर्स को, समझ गए। तो number of division of work. Uh, now authority and responsibility. Authority and responsibility बोले तो right to give order and power to extract obedient. Its exercise must accompanied by reward and penalty, uh, and must carry with it response. जिसको जिसको जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है, जिसको जो, uh, ऑथोरिटी दी गई है उस हिसाब से उसे काम करना, उसके हिसाब से उन्हें रिवॉर्ड मिलेगा, पेनल्टी मिलेगी। और अगर मैं यहाँ, uh, शॉर्ट में लिखा दूँ कि management position become effective only by large range of authority it can be exercise, समझ में आया। उसका डिसिप्लिन भाई अब अपन ने बनाया है तो डिसिप्लिन होना चाहिए ना आपके ऑर्गेनाइजेशन में। तो and according to Fayol discipline is obedient application energy outward marks of respect. He consider discipline are absolute essential for smooth running of business. Business को अगर अच्छी तरीके से रन करना है, चलाना है, तो you have to discipline environment होना चाहिए। हर जो एम्प्लॉय है वो डिसिप्लिन मेंटेन करना पड़ेगा सबको, ठीक है। Unity of command, For any action an employee should receive order from one superior. ठीक है भाई, सुपीरियर से एम्प्लॉय रिसीव करेगा order. Fayol warned that in human association industry commerce army home stated dual command. तो देखिए आर्मी में हो या फिर आप कॉमर्स में हो, इंडस्ट्री में हो, आपको कमांड समझ में, आर्मी में कमांड किया जाता है कि नहीं, तो कमांड का मतलब हो गया जो सुपीरियर हमसे उनकी ऑर्डर को हमें क्या करना है सर, फॉलो करना है। तो यही कहता है यूनिटी ऑफ कमांड। समझ में आया। यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, भाई वही बात है, डायरेक्शन मिलेगा तो उसे भी फॉलो करना होगा। Principle of henery Fayol that there should be one head and one plan. एक हेड एक प्लान, मतलब कि एक प्लान बोल दिया तो उसी डायरेक्शन में वी हैव टू वर्क, समझ गए। For a group of activity have same object. A body with two head is in the social sphere monster. अगर किसी को दो सर हो तो वो क्या कहलाएगा, मॉन्स्टर कहलाएगा, और वो डिफिकल्ट टू सर्वाइव होगा। इसलिए अपन का जो एक फोकस होगा, अपन का एक एम होगा, उसी डायरेक्शन में अपन को काम करना है। ये नहीं कि दो डायरेक्शन में हम पैर लगाएंगे, नहीं, एक पैर इधर एक पैर इधर, कैसे काम चलेगा। तो जो अपना, अ, ऑर्गेनाइजेशन है, जो कंपनी का गोल होगा, वो, अ, एक जो एम है उसे अचीव करना, उसी डायरेक्शन में अपने को करना है, समझ गए। अ, वही एग्जाम्पल एक दे के बताया कि अगर दो हेड है किसी को तो वो मॉन्स्टर हुआ भाई, वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा, ठीक है। Subordinate of individual interest to general interest. Sir क्या बोल रहा है, uh, common interest is ever individual interest and when there is conflict between two the common interest are prevail. तो subordinate of individual interest to general interest. Uh, next है रिन्यूमरेशन टू पर्सनल। अरे भाई रिन्यूमरेशन मिलेगा, रिवार्ड मिलेगा। Uh, देखिए reward for the work done should as far as possible give satisfaction to both employ and employ. तो भाई अगर एम्प्लॉय अच्छा से काम करेगा तो उसे रिवार्ड दिया जाएगा, उसे रिवार्ड दिया जाएगा। Now centralization. The centralization के बाद in many organization sensation move toward the brain or direct, uh, directive part and from the brain and directive part order are sent out which set out all part of organization. Centralization मतलब एक सेंटर पे बनाया गया और सभी को जो है डायरेक्शन दिया जा रहा है, ठीक है। जैसे ब्रेन हमारे पूरे शरीर को क्या करता है, डायरेक्शन देता है, उससे सेंट्रलाइजेशन पार्ट, एक सेंट्रलाइजेशन बनाया गया है जहाँ से, अ, जो है आपको डायरेक्शन दिया जाएगा। Scalar chain. A scalar chain is a chain, uh, of superior rank, uh, ranking from the ultimate authority at lowest rank. The line of authority followed, uh, every link in the chain by all, um, all communication which start from go to ultimate authority. Order क्या है, ये सब थ्योरी पार्ट है, आप लोग पढ़िएगा। Order, uh, Fayol meant a place for everyone and everyone in his place. तो भाई वही बात है कि ऑर्डर आएगा, right man in the right place. He believe that the order demand, uh, demanded price knowledge of human requirement and resource. Equity, equity, uh, de-, desire for equity and equi-, uh, equality treatment are aspirant to be taken into account in dealing with employee.
Suitability of tenure of personnel, no employee should be remove within a short period of time. Short period of time में किसी एम्प्लॉय को निकाला नहीं जाएगा। Stability of tenure generate prosperity in organisation. तो भाई वही बात है कि शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में एम्प्लॉय को हटाया नहीं जाएगा। इनिशिएटिव, इनिशिएटिव मतलब क्या हुआ कि thinking out and execution of plan. पहले तो थिंक करना, उसके बाद प्लान को एक्सिक्यूट करना, उसी को इनिशिएटिव कहा जाता है। समझ में आया? स्प्रिट डी क्रॉप्स सर मतलब this is the principle of union is strength and extension of unity of command for establishment team work. Literally speaking the phrase means जो स्प्रिट डी क्रॉप, ये जो वर्ड है ये आई थिंक इंग्लिश वर्ड तो लग नहीं रहा है, कहीं से लिया गया है। Means the spirit of loyalty and devotion which unity में। वही बात है कि आपका जो है अपने वर्क के प्रति डिवोट होना होगा, you have to devote and union strength, मतलब कि सर प्रिंसिपल ये कहता है कि यूनियन स्ट्रेंथ होता है and extension of unity command for establishing team work. तो टीम वर्क में काम होगा, यूनियन में काम होगा तो स्ट्रेंथ बनेगा, ठीक है। तो यही पॉइंट थे, 14 प्रिंसिपल है। तो अगर आपको 14 प्रिंसिपल तो याद रहना सर मुश्किल है, तो आपके लिए एक सॉल्यूशन में बता दूँगा, डिवीजन ऑफ वर्क आपको याद कर लेना है, ठीक है। कुछ तो आखिर लिख के आओगे ना, जहाँ 14 पॉइंट नहीं लिखोगे तो हो सकता है ये नहीं पूछेगा कि 14 पॉइंट ही लिखो, आप 5 पॉइंट तो लिख दोगे। अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी ईजी है। डिसिप्लिन जैसे कि जान रहे हो भाई, ये कमांड वाला भी आ जाएगा, ठीक है। डिसिप्लिन यूनिटी ऑफ कमांड वाला भी आ जाएगा, यहाँ पर आर्मी का एग्जाम्पल आप दे सकते हो। एंड यूनिटी ऑफ डायरेक्शन तो लिख सकते हो ना, तो कम से कम 5 पॉइंट तो लिख दोगे ना, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। रिन्यूमरेशन भी दोगे, ये भी ईजी है, बना सकते हो कि रिवार्ड देंगे for work done should as far possible give satisfaction to both employ and employer, ठीक है। तो अगर कोई चीज़ समझने में दिक्कत हुई तो कमेंट में बोलिएगा। एंड ये जो पीडीएफ है ये टेलीग्राम पे मिल जाएगा, ये नोट्स टेलीग्राम पे पहले ही अपलोड है, आप Telegram Channel ज्वाइन के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, Telegram group का भी लिंक है और Telegram Channel का भी लिंक दिया गया है। वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट में अपना ओपिनियन दीजिए, किस तरह के आपको मज़ा तो आ रहा है ना पढ़ने में, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.